इस बार देश में कपास उत्पादन में गिरावट होने की आशंका जताई जा रही है, क्योंकि पिछले साल गुलाबी सुंडी के प्रकोप की वजह से किसान इस वर्ष नरमा कपास की खेती छोड़ दूसरी फसल में ज्यादा रुचि दिखा रहे हैं, जिस वजह से है गिरावट आने की संभावना है। इसलिए अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बार किसानों को कॉटन के भाव अधिक मिल सकते हैं। हालांकि यह पुख्ता तौर पर कहा नहीं जा सकता क्योंकि फिलहाल उम्मीद ही जताई जा रही है। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने 2023 से 24 अक्टूबर सितंबर के लिए देश का उत्पादन अनुमान तीन दशमलव एक आठ करोड़ गांठ किया था। एसोसिएशन 11 कपास उत्पादक राज्यों और अन्य व्यापार स्रोतों से मिली जानकारी के आधार पर करीबन हर महीने अपने अनुमानों को बदलता है। 31 अगस्त तक पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के उत्तरी भाग में 45 लाख गांठ कपास की पैदावार हुई थी। रिपोर्ट के मुताबिक पिछले वर्ष उत्तरी क्षेत्र में 43 लाख गांठ कपास का उत्पादन हुआ था, अब 46 लाख गांठ होने का अनुमान है। कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने बताया कि गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के सेंट्रल जोन ने एक दशमलव नौ सात करोड़ गांठें उत्पादित की गई हैं। मध्य क्षेत्र में एक दशमलव नौ पाँच करोड़ गांठ से एक दशमलव नौ आठ करोड़ गांठ का कपास उत्पादन होगा। 31 अगस्त तक दक्षिण क्षेत्र ने इकहत्तर लाख गांठ कपास बनाया था। शेष उत्पादन अन्य राज्यों में किया गया था। एसोसिएशन ने कहा कि अक्टूबर से शुरू होने वाले सीजन का शुरुआती स्टॉक 28.9 लाख गांठ होगा। 2023 से 24 सीजन में कपास की आपूर्ति 3.55 करोड़ गांठ से 3.68 करोड़ गांठ होने का अनुमान लगाया है। 2022 से 23 में आयात किए गए 12.5 लाख गांठों से ज्यादा का एसोसिएशन ने 2023 से 24 में 16.4 लाख गांठों का अनुमान लगाया है। एसोसिएशन ने 2022 से 2023 में घरेलू मांग 3.17 करोड़ गांठों पर रहने का अनुमान लगाया है, जो पिछले वर्ष के 3.11 करोड़ गांठों से अधिक है। उसने निर्यात को 15.5 लाख गांठों से अधिक 28 लाख गांठों पर रहने का अनुमान लगाया है। 31 अगस्त तक खपत 2.91 करोड़ गांठ रहेगी। वहीं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी कपास उत्पादक जिला खरगोन में इस साल दो लाख अठारह हजार हेक्टेयर में कपास की बुआई की गई है। गर्मी के दौरान लगाए गए कपास की फसल अब पूरी तरह पककर तैयार हो चुकी है और खरगोन की कपास मंडी में नीलामी भी शुरू हो गई है। शुरुआती दिनों में कपास की अच्छी कीमत मिलने से किसान बेहद खुश हैं। मुहूर्त पर आनंद नगर स्थित कपास मंडी में उच्च गुणवत्ता वाली कपास सात हजार सात सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल तक बिकी, जिससे किसानों के चेहरे पर खुशी नजर आई। पिछले वर्ष की तुलना में इस साल भाव में सुधार देखने पर किसानों में उत्साह देखा गया। Bureau report, market times TV.